मीठे बच्चे, बोल ये कितने मीठे हैं ओम शांते कल्प का जब अंतिम प्रहर आता है कल्योग का अंत आ जाता है दुनिया तमु प्रधान हो जाते है तो हमारा मीठा बाबा इस रिष्टी पर आते हैं और हमें कहते हैं कि अब घर जाने का समय हुआ है हम आतमाई इस दुनिया में रहते स्वयम को, अपने निजधाम को निजपिता को भूल गई थी और तो बाबा हमें पहले हम से मिलाता है फिर हमें, हमारा घर, हमारा पिता हमारी शक्तियां, हमारे ही गुण हमें याद दिलाता है और ऐसा नहीं है कि केवल घ्ञान के आधार पर हमें सब बाते समझाते हैं अब तो बाबा हमें योगद्वारा इतनी शक्तियां देते हैं जो हम सच में अपने मन बुद्धी को बिलकुल पवित्र, शान्त और शुद्ध करके बाबा के संग परमधाम जा सकें तो आज की मुल्ली में भी बाबा हमें इस विनाशी दुनिया से वैराग्य दिला रहे हैं और निजधाम जाने की और हमारा ध्यान आकरशित कर रहे हैं सुनते हैं बाबा के मधर महवाक्य आज है 29 तारीक, 29 जोन दो हजार चॉविस बाबा के महवाक्य हैं, मीठे बच्चे, शरीर सहित जो कुछ भी देखने में आता है इन आखों से, इन चर्म चक्षों से जो कुछ भी हम देखते हैं यह सब विनाश होना है तुम आतमाओं को अब घर लोटना है इसलिए पुरानी दुनिया को भूल जाओ जहां जाना है उसको याद करना है जिसे छोड़ना है उसे भूल जाना है तो है तो natural बात, definitely जिसको छोड़ना है उसको भूलना ही चाहिए पने तो बाबा को बार बार कहना पड़ता है क्योंकि हम भूल जाते हैं कि यह पुरानी दुनिया है प्रश्न है तुम बच्चे किन शब्दों में सभी को बाप का मैसेज सुना सकते हो शब्द कौन से प्रयोक करने है बाबा वो भी समझाते है उत्तर है सभी को सुनाओ कि बेहद का बाप बेहद का वर्सा देने आया है तो दो बाप होते हद का बाप बेहद का बाप तुने बताओ कि बेहद का बाप बेहद का वर्सा देने आया है अब हद के वर्से का समय पुरा हुआ अर्थात भक्ती पूरी होई अब रावण राज्ये समाप्त होता है, बाप आया है, तुम्हे रावण पाच विकारों की जेल से छुडाने यह है पुरुशोत्तम संगम युग है, इसमें तुम्हें पुरुशार्थ कर दैवीगुणों वाला बनना है सिर्फ पुरुशोत्तम संगम युग को भी समझ लें, तो स्थिती श्रेष्ठ बन सकती है अगर ये भी समझ जाए ना, कि कौन सा टाइम चल रहा है, तो भी उस टाइम के अकॉर्डिंग अपने आपको तयार कर सकते है अब रोहानी बच्चे क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं रोहानी बच्चे? अव है भी चारी याद में बैछे हैं और किसी की याद तो नहीं आरे एक की याद में बैठे हैं न, एक होती है अव्य अभिचारी याद, एक की याद, दूसरी होती है, कंट्रास्ट व्य अभिचारी याद, अथ्वा अव्य अभिचारी भक्ती, जब पहले शुरू होती है, तो सब शिव की पूजा करते हैं, उंच तेउंच भगवान वही है वह बाब भी है फिर शिक्षक भी है पढ़ाते हैं क्या पढ़ाते हैं? जो तुनियावाले पढ़ाते हैं वो नहीं पढ़ाते मनुष्य से देवता बनाते हैं देवता से मनुष्य बनने में तुम बच्चों को 84 जन्म लगे हैं और मनुष्य से देवता बनने में एक सकंड लगता है यह तो बच्चे जानते हैं हम बाप की याद में बैठे हैं वह हमारा टीचर भी है सत्गुरु भी है यूग सिखाते हैं कि एक की याद में रहो वह खुद कहते हैं हे आत्माओं हे बच्चे देहे के सब संबंद छोड़ो अब वापिस जाना है यह पुरानी दुनिया बदल रही है अभी यहाँ रहना नहीं है पुरानी दुनिया के विनाश के लिए ही यह बारूद आदी बनाए हुए हैं सारी तैयारिया हो चुके हैं इसे छोड़ना है इसके खतम होने की सारी तैयारिया है इसलिए बुद्धी भी अब इससे निकालने है नाचरल केलमिटीज भी मदद करती है विनाश तो होना है जरूर एकदम सब चीजे प्रकृती और मनुष्या आत्माए सब प्रिपेर्ड हैं बस जरूर होना यह सब कु तो तुम पुरुशोत्तम संगम युकपर हो संगम युकपर आ गए है हमने तो अपना यहां से लंगर उठा लिया है पुरानी दुनिया से बीच में आ गए है यह आत्मा जानती है हम अभी लौट रहे है इसलिए बाप कहते है इस पुरानी दुनिया पुरानी देहे को भी छोड़ना है देहे सहित जो भी इस दुनिया में देखने में आता है यह सब विनाश हो जाना है शरीर भी खत्म होना है अब हम आत्माओं को घर लोटना है लोटने विगेर नई दुनिया में आने सकेंगे अब तुम पुरुश्यत्तम बनने का पुरुश्यार्थ कर रहे हो पुरुश्यत्तम है यह देवताई सबसे उच ते उच है निराकार बाप फिर मनुष्य स्रिष्टी में आओ तो इसमें है सबसे उच कौन है इसमें है उच देवता वह भी मनुष्य है परन्तु दैवी गुणों वाले है तो वो भी मनुष्य परन्तु अंतर क्या है उनमें दिव्य गुण है फिर वही आशुरी गुणों वाले बनते है अब फिर आशुरी गुणों से देवी गुणों में जाना पड़े सतियुग में जाना पड़े किसको? तुम बच्चों को तुम बच्चे पड़ रहे हो औरों को भी पड़ाते हो सिर्फ बाप का ही मैसेज देना है बेहद का बाप बेहद का वर्सा देने आए है अब हद का वर्सा पूरा होता है बाप ने समझाया है पाच विकारो रूपी रावण की जेल में सब मनुष्य है सब दुखी उठाते है सुखी रोटी मिलती है बाप आकर के सबको रावण की जेल से छुड़ाए सदा सुखी बनाते है यहाँ सुखी रोटी मिलती है और बाबा हमें सुखी बनाते है बाप के सिवाए मनुष्य को देवताव कोई बना ना सके तुम यहाँ बैठे हो मनुष्य से देवताव बनने के लिए बिलकुल तैयारी कर रहे हैं अंदर से भी और बाहर से भी अभी है कल योग बहुत धर्म हो गए हैं तुम बच्चों को रचता और रचना का परीचय खुद बाब बैठ देते हैं तुम सिर्फ ईश्वर परमात्मा कहते थे तुमको यह पता नहीं था कि वह बाब भी है टीचर भी है गुरू भी है तुमको यह पता नहीं था ना अभी जब बाबा आये तो पता चला गुरू, अकाल मूरत भी कहा जाता है, ऐसी मूरत जिसको काल नहीं खा सकता, तो ऐसी अकाल मूरत, तुमको आत्मा और जीव कहा जाता है, वह अकाल मूरत इस शरीर रूपी तक्त पर बैठे हैं, ब्रह्मा तन के अंदर शिव बाबा, भुकुटी के मध्य विराजमान है, वह जन्म नहीं लेते हैं तो वह अकाल मुरत बाप बच्चों को समझाते है मेरा अपना रथ नहीं है मैं तुम बच्चों को पावन कैसे बनाओं फिर रेंट पढ़ लेते हैं मुझे तो रथ चाहिए न अकाल मुरत को भी तक्त तो चाहिए तो बोलेंगे कैसे हम बच्चे तो मौन की भाषा नहीं समझ सकते तो बाबा को आना पड़ता है इस वाच्छा की दुनिया में अकाल तक्थ मनुष्य का होता है और कोई का नहीं होता है तुम हर एक को तक्थ चाहिए चाहिए न सबको ये तक्थ अकाल मूरत आतमा यहां विराजमान है वह सभी का बाप है उनको कहा जाता है महा काल अकाल मूरत भी है तो महा काल भी है वह पुनर जन्म में नहीं आते हैं तुम आतमाएं पुनर जन्म में आती हो मैं आता हूँ कल्प के संगम युगे भक्ती को रात ज्ञान को दिन कहा जाता है यह पक्का याद करो पक्का भक्ती क्या है रात ज्ञान है दिन मुख्य है ही दो बाते अल्फ और बे बाप और बादशाही बाप आकर बादशाही देते हैं और बादशाही के लिए पढ़ाते हैं इसलिए इसको पाटशाला भी कहा जाता है भगवान वाच, भगवान तो है निराकार उनका भी पाट होना चाहिए वह है उच्च ते उच्च भगवान उनको सभी याद करते हैं बाप कहते हैं ऐसा कोई मनुष्य नहीं होगा जो भक्ति मार्ग में याद ना करता हो कोई मनुष्य नहीं होगा न सब याद करते हैं भगवान को अलग-अलग रूपों से याद करते हैं अलग-अलग नामों से याद करते हैं दिल से ही सब पुकारते हैं हे भगवान, हे लिबरेटर, ओ गॉड़ फादर, क्योंकि वह है सभी आत्माओं का फादर. जरूर बेहद का ही सुख देंगे, तो हद का सुख नहीं देंगे, आत्मा बेहद है, unlimited है, बाबा हमारा बेहद है, तो बाबा से जो प्राप्तियां हो रही है, जरूर बेहद मिलेगा, बिलकुल unlimited, हद का बाब, हद का सुख देते हैं, बेनाशी होता है न वो तो, कोई को पता नहीं, अब बाब आए है, कहते हैं, बच्चों, और संग तोड, मुझे एक बाब को याद करो, यह भी बाब ने बताया है, तुम देवी देवता नई दुनिया में रहते हो, बहा तो अपार सुख है, उन सुखों का अंत नई पाया जाता है, नए मकान में सदेव सुख होता है, पुराने में दुख होता है, तब तो बाब बच्चों के लिए नया मकान बनवाते है, बच्चों का बुधी योग नए मकान में चला जाता है, यह तो हुई हद की बात, अभी तो बेहद का बाब नई दुनिया बना रहे है, पुरानी दुनिया में जो कुछ देखते हो, वह कबरिस्तान होना है, अभी परिस्तान स्थापन हो रहा है, तुम संगम युक पर हो, कल्युक की तरफ भी देख सकते हो, सत्युक की तरफ भी देख सकते हो, दोनों इधर भी देख सकते हैं तुम संगम युक पर साक्षी हो देखते हो बिल्कुल टॉप पर हैं स्रिश्टी चकर के टॉप पर तो टॉप पर खड़ी हो जाओ तो सब चीज़े पष्ट नजर आती है खासतौ और पर इधर क्या है और इधर क्या है तो साक्षी हो कर देखते हो प्रदर्शनी में अत्वा म्यूजियम में आते हैं तो वहां भी तुम संगम पर खड़ा कर दो बिल्कुल संगम युक पर खड़ा कर दो तो इस तरफ है कल युग उस तरफ है सत युग हम बीच में हैं बाप नई दुनिया स्थापन करते हैं जहां पर अब इदर देखेंगे क्योंकि दोनों तरफ देख सकते हैं तो सतियुक से सतियुक की तरफ जब देखते हैं तो क्या दिखाई देता है नई दुनिया है थोड़े मनुष्य है तो बाप नई दुनिया स्थापन करते हैं, जहाँ पर बहुत थोड़े मनुष्य होते हैं और कोई भी धर्मवाला नहीं होता है, सत्युग में और कोई धर्मवाला नहीं आता है, सिर्फ तुम ही पहले पहले आते हो अभी तुम स्वर्ग में जाने का पुरुशार्थ कर रहे हो, इस समय हम यहाँ जाने का पुरुशार्थ कर रहे हैं पावन बनने के लिए ही मुझे पुकारा है कि हे बाबा हमको पावन बनाकर पावन दुनिया में ले चलो कहां पुकारा था, कलियोग से हमने बहुत जादा पुकारना शुरू कर दिया था पुकारा तो द्वापर में भी था, परन्तों कलियोग में जब बहुत जादा दुखी हो गए, ज्यादा पतित हो गए तो ज्यादा पुकारा और क्यों पुकारा ताकि हम संगम युक पर बाबा आए और हम बाबा से पवित्रता की घ्यान की गुणों की शक्तियों की किरने ले, बाबा से सकाश ले, बाबा से प्यार ले और पवित्र बनकर पावन दुनिया में चले जाएं तो बबा कहते हैं ऐसे नहीं कहते कि शांती धाम में ले चलो, क्या कहते हैं पावन दुनिया में ले चलो, परम धाम को कहा जाता है स्वीट होम, अभी हमको घर जाना है, जिसको मुक्ती धाम कहा जाता है, स्वीट होम भी है, परम धाम भी है, मुक्ती धाम भी है, जिसके लिए ही सन्यासी आदी शिक्षा देते हैं किसलिए जाते हैं सन्यासियों के पास मुक्त हो जाएं जाना मरण की बंधनों से छुट जाएं इसके लिए ही जाते थे वह सुखदाम का ग्यान दे नहीं सकते वह निवरती मार्ग वाले तुम बच्चों को समझाया गया है कौन-कौन धर्म कब-कब आते हैं सब पता है हम बच्चों को कौन-कौन से धर्म कब-कब आते हैं जाड में भी है, गोले में भी है मनुष्य स्रिष्टी रूपी जाड में पहले-पहले फाउंडेशन तुमारा है बीज को कहा जाता है व्रिक्षपती बाब कहते हैं मैं व्रिक्षपती उपर में निवास करता हूँ तो वैसे तो बीज नीचे होता है ज़ाड उपर होता है लेकिन यहाँ पर क्या है मनुष्य स्रिष्टी नीचे है उसका बीज जो है शिव बाबा वो उपर में है जाता है, तब मैं आता हूँ, देवता धर्म स्थापन करने, बनियन ट्री का बड़ा वंडरफुल जाड है, बनियन ट्री का बोटानिकल गार्डन के अंदर, कॉलकता में बहुत ही ब्यूटिफुल वंडरफुल जाड है, बिगिर फाउंडेशन, बाकि सारा जाड खड़ा है कहने को जाड है, पर जाओ तो ऐसा लगता है, जाड नहीं है, पेड नहीं है, जंगल जैसा लगता है, तो इतना बड़ा है वो ट्री, इस बेहद की जाड में भी आदी सनातन देवी देवता धर्म है नहीं, बाकि सब धर्म खड़े हैं, तुम मूलवता निवासी थे, यहां पार्ट बज़ाने आये हो, तुम बच्चे, आल राउंड पार्ट बज़ाने वाले हो, पूरा चक्र लगाया है अमने स्रिष्टी का, आल राउंड, इसलिए 84 जन्म है मैक्सिमम, फिर मिनिमम एक जन्म, मनुष्य फिर कह देते, 84 लाख जन्म, वह भी किसके होंगे, यह भी समझ नहीं सकते, बाबा कर, तुम बच्चों को समझाते है, 84 जन्म तुम लेते हो, सब नहीं लेते, जो ड्रामा के आदी में आई ना आत्माए, उनके है 84 जन्म, पहले पहले, मेरे से तुम भी छुड़ते हो, हम नहीं सबसे पहले बाबा को छोड़ा उपर परमधा सत्योगी देवताई ही पहले होते हैं, जब वहे आत्माई यहां पार्ट बजाते हैं, तो बाकी सब आत्माई कहां चली जाते हैं। बाकी दुनिया तो यही है, पार्ट यहां बजाते हैं, नई दुनिया में सुख का पार्ट, पुरानी दुनिया में दुख का पार्ट बजाना पड़ता है। सुख और दुख का यह खेल है, वह है राम राज्चे, दुनिया में कोई भी मनुष्य यह नहीं जानते, कि सृष्टी का चक्र कैसे फिरता है, न रचाईता को, न रचना के आदी मध्यांत को जानते हैं। ज्ञान का सागर एक बाप को ही कहा जाता है, रचाईता और रचना के आदी मध्यांत का ज्ञान कोई शास्त्र में है नहीं, मैं तुमको सुनाता हूँ। फिर यह प्राई लूप हो जाता है, यह ग्यान पिलकुल विलुपत हो जाता है। सत्योग में यह रहता नहीं, भारत का ही प्राचीन सहज राजयोग गाया हुआ है, गीता में भी राजयोग नाम आता है। बाप तुम्हें राज योग सिखला कर राजाई का वर्सा देते हैं बकी रचना से वर्सा मिलना सके वर्सा मिलता है ही रचता बाप से Creator बाप से वर्सा मिलता है हर एक मनुष्य Creator है बच्चों को रचते हैं है ना सब create करते रहते हैं वह है हद के ब्रम्भा यह है बेहद के ब्रम्भा यह सारी मनुष्य स्रिष्टी के पिता है ब्रम्भा बाबा है वह है निराकार आत्माओं के पिता शिव बाबा वह है लौकिक पिता यह फिर है प्रजा पिता अलौकिक पिता क्या सतियुग में? नहीं, पुरुष्योत्तम संगम युग पर होना चाहिए. मनुष्यों को यह भी पता नहीं है कि सतियुग कब होता है? उन्होंने तो सतियुग कल युग आदी को लाखों वर्ष दे दिये हैं. बाप समझाते हैं, बारा सो पचास वर्ष का एक युग होता है. चुरासी जन्मों का भी हिसाब चाहिए ना, सीड़ी का भी हिसाब चाहिए ना. हम कैसे उतरते हैं? पहले-पहले फाउंडेशन में है देवी देवता, उनके बाद फिर आते हैं इसलामी, बौधी. बाप ने जाड का राज भी बताया है. पूरा बाबा ने अक्चुरेट सारी स्रिष्टी में कैसे कैसे परिवर्तन होता है, सब बताया है. बाब के सिवाए, तो कोई सिखला ना सके. तुमको कहेंगे, यह चित्र आदी कैसे बनाए? किसने सिखाया? बोलो, बाबा ने हमें ध्यान में सिखाया. इस सारा कुछ बाबा ने practically संदेशियां जाती थी ध्यान में, तो बाबा सारे चित्र दिखाते थे. फिर उसके आधार पर जो चित्र बनाने वाले होते हैं, तो उन्होंने फिर चित्र बनाए. तो वो गाइड करती रहती थी और वो चित्र बनाते रहते थे. तो बाबा ने का बोलो, बाबा ने हमें ध्यान में दिखाया, फिर हम यहां बनाते हैं. फिर उनको बाप ही इस रत हमें आकर करेक्ट करते हैं. कि ऐसे ऐसे बनाओ. खुद ही करेक्ट करते हैं. दिखो, बाबा चित्र बी बनवाते हमारे लिए, खुद शिव बाबा. क्या बोलना है वो भी सिखाते। सारी ट्रेनिंग हमारा परम शिक्षक आकर हम बच्चों को देते हैं। तो कितने भाग्यशाली हैं? तो लग जाना चाहिए ना भगवान हमें सिखा रहे हैं, भगवान हमें बता रहे हैं, वो हमें ट्रेन कर रहे हैं। श्री कृष्ण को श्याम सुन्दर कहते हैं। परन्तु मनुष्य तो समझ नहीं सकते कि क्यूं कहा जाता है। यह वैकोंठ का मालिक था तो गूरा था श्याम सुन्दर। तो सुन्दर कब थे? जब वैकोंठ के मालिक थे। फिर गांवडे का छोरा सावरा बना, कल्योगांत में। इसलिए उनको ही श्याम सुन्दर कहते हैं। पहले सुन्दर थी, फिर श्याम हुई, फिर श्याम से सुन्दर बनी। यही पहले आते हैं ततत्वम्म। इन लक्षमी नारायन की राजाई चलते हैं। आदी सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना कौन करते हैं? यह भी किसको पता नहीं है? भारत को भी भुलाए हिंदुस्तान के रहवासी हिंदु कह देते हैं. मैं भारत में ही आता हूँ. भारत में देवताओं का राज्य था, जो अब प्राय लोप हो गया है. मैं आता हूँ फिर से स्थापना करने. पहले पहले है ही आदी सनातन देवी देवता धर्म. यह जाड़ वृद्धी को पाता रहता है. नै-नै पत्ते मठ पंत पिछाड़ी में आते हैं. तो उनकी भी शोभा हो जाती है. फिर अंत में जब सारा जाड़ जड़ जड़ी भोत अवस्था को पाता है, तब फिर मैं आता हूँ. यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर भवती भारत. आत्मा अपने को भी नहीं जानती, तो बाब को भी नहीं जानती. जड़ सारा जड़ जड़ी भूत हो जाता है. आत्मा ये पूरे अज्ञान अंधकार में फस जाते हैं. भटकने लगते हैं. तब बाबा आते हैं, जब धर की इतनी ग्लानी हो जाते हैं. तो बाबा कहते हैं, अपने को भी गाली देते, बाप को और देवताओं को भी गाली देते रहते हैं. जान बुझ कर नहीं देते, परन्तो अज्ञानता वश देते हैं. तो जब ऐसी अवस्था हो जाती हैं दुनिया की, तो Creator इस स्रिष्ठी पर आते हैं. तो बाबा कहते हैं, तमु प्रधान बेसमझ बन जाते हैं, तब मैं आता हूं. पतित दुनिया में ही आना पड़े हैं. तो मनुष्यों को जियदान देते हो, अर्थात मनुष्य से देवता बनाते हो, जीवन दान देते हैं, एक नया जीवन. बाकी तो प्रख के अंदर अपने आपको विनाशी समझ के बैटी थी. बाबा आते हैं, हमें हमारा यथार्थ परीचे देते हैं, हमें जड से चेतनता की और ले जाते हैं. तो बाबा कहते हैं, जियदान देते हो, अर्थात मनुष्य से देवता बनाते हो, सब दुखों से दूर कर द देते हो, और सो भी आधा कल्प के लिए, एक दो जनम नहीं, आधा कल्प के लिए दुखों से मुक्त, गायन भी है ना, वन्दे मातरम. तो पहले तो साकार मुडली है, तो अधिकतर संख्या माताओं और बहनों की होती थी, और अभी भी बाबा ने ज्यान का कलश तो के सिर पर रखा है, इसलिए गाया जाता है वन्दे मातरम, तो बाबा कहते हैं कौन सी माताओं जिनकी वंदना करते हैं, तुम माताओं हो, सारी स्रिष्टी को बहिष्ट बनाती हो, भूं-भूं करके मनुश्यों को देवता बना देती हैं माताओं, भलपुरुष भी हैं, लेकिन majority माताओं की है, इसलिए बाप माताओं की महिमा करते है, खुद भगवान कहते हैं वंदे मातरम, बाप आकर तुमको इतनी महिमा लायक बनाते है, जिन महिलाओं का मनुष्य आत्माओं ने तिरस्कार किया, है न, उनको बाबा आकर उचा उठाते है, और जब से बाबा आए है, तब से दुनिया में भी बहनों को आगे बढ़ाया जा रहा है, अच्छा? रुहानी बच्छों की, रुहानी बाप दादा को, गुट मॉर्निंग, नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते. धारना के लिए मुखे सार पहला, अपार सुखों की दुनिया में चलने के लिए संगम पर खड़ा होना है, बुद्धी से बिलकुल संगम पर खड़े हो जाओ, साक्षी होकर, साक्षी हो, सब कुछ देखते होए, बुद्धी योग नई दुनिया में लगाना है, बुद्धी में रहे, अभी हम वापस घर लोट रहे हैं, दुसरा, सभी को जियदान देना है, मनुष्य से देवता बनाने की सेवा करनी है, बेहत के बाप से पढ़कर दूसरों को पढ़ाना है, दैवी कुण धारन करने और कराने हैं, अज का वर्दान है, सदा श्रीष्ठ समय प्रमाण, श्रीष्ठ कर्म करते, वहा वहा के गीत गाने वाले भाग्यवान आत्मा भवा, कैसे बनेंगे भाग्यवान आत्मा? जब श्रेष्ट समय के प्रमाण, श्रेष्ट कर्म करते हुए, वहाँ वहाँ के गीत गाएंगे इस श्रेष्ट समय पर, यह जो संगम का समय चल रायस पर, सदा श्रेष्ट कर्म करते श्रेष्ट यानि पवित्र कर्म, जो बाबा की श्रीमत प्रमाण कर्म किया जाते है असे में बाबा की श्रीमत प्रमाड यदि हम कर्म करते, वहा वहा के गीत मन से गाते रहो। क्या गीत गाएंगे? वहा मेरा श्रेष्ठ कर्म या वहा श्रेष्ठ कर्म सिखलाने वाले बाबा, तो सदा वहा वहा के गीत गाओ। कभी गल्ती से भी गल्ती से भी दुख का नजारा देखते भी हाई शब्द नहीं निकलना चाहिए देख रहे हैं कल युक चल रहा है तो नजारा कहीं बरी अच्छा नहीं भी होता परंतु उस सब देखते हुए भी हाई शब्द मुख से नहीं निकले हाई ऐसे क्यों, वो हू ऐसे क्यों, ये शब्द नहीं निकले, वहा ड्रामा वहा और वहा बाबा वहा, जो स्वप्न में भी नहीं था, वह भाग के घर बैठे मिल गया, इसी भाग्य के नशे में रहो, सोचते रहो और नशे में रहो, स्लोगन है मन बुध्धी को शक्ति शाली बना दो, मन बुध्धी को शक्ति शाली बना दो, तो कोई भी हलचल में अचल अडोल रहेंगे, क्यों हिल जाते हैं, क्यों अचल अडोल नहीं रह पाते हैं, क्योंकि म परिस्थितियों को व्यक्तियों को दोशी नहीं ठहराओ, कि उनके कारण हम हिल गए, नहीं, हमारा मन कमजोर था, बुद्धी कमजोर थी, इसलिए हिले, तुने शक्तिशाली बनाओ, तो आज विशेश, क्या पुरुशार्थ करेंगे बार-बार, मन बुद्धी को संगम यु और ये फील करो कि हमें जाना है, अब अपने घर, फिर सुखधाम में आना है, हम आगे जा रहे हैं, और हमारे एक तरफ है कल युग, दूसरी तरफ है सत्युग, हमने ये किनारा छोड़ दिया है, हमें इस और जाना है, तो बिलकुल साक्षिद रिष्टा होकर, संगम यु रंजन का खेल समझ कर, बिलकुल साक्षिद रिष्टा होकर, ड्रामा के हर एक सीन को इंज्वाए करते रहो, चाह, ओम शान्ति लाख करे दुनिया तेरा साथ ना छोड़ेंगे, तेरा साथ ना छोड़ेंगे लाख करे दुनिया तेरा साथ ना छोड़ेंगे, तेरा साथ ना छोड़ेंगे तेरा बंकर तुझ से ओ बाबा, मुखन मोड़ेंगे, तेरा साथ ना छोड़ेंगे तेरा साथ ना छोड़ेंगे तुम ही तुमात पिता बंधू हो, खुदा दोस्त तुम ही साथी तेरे संग सदा हम ऐसे, जैसे दीपक में बाती तेरे संग सदा हम ऐसे, जैसे दीपक में बाती जद रूटे पर ये प्यार रिष्थे हम दोड़ेंगे तेरा साथ ना छोड़ेंगे तेरा साथ में चोड़ेंगे तुम्ने ये दुनिया जान न पाई हमने तुमको है जाना तुझ में बाबा पाया हमने बेहत का परम खजाना तुझ में बाबा पाया हमने बेहत का परम खजाना तिरे नेहका आचलो बाबा तिरे नेहका आचलो बाबा हम तो ओड़ेंगे तेरा साथ न छोड़ेंगे दिरा साथ चोड़ेंगे दुख पर्द जो पी आएंगे हस हस कर पी जाएंगे दुख दर्द जो भी आएंगे हस हस कर पी जाएंगे दूर करे जो तुमसे बाबा ऐसे सुख ठुक राएंगे दूर करे जो तुमसे बाबा ऐसे सुख ठुक राएंगे तेरे साथ रहेंगे चलेंगे, संग में बोलेंगे तेरा साथ न छोडेंगे लाख करे दुनिया तेरा साथ न छोडेंगे तेरा बन कर तुझसे ओ बाबा तेरा बन कर तुझसे ओ बाबा मुखन मूडेंगे तेरा साथ मचोडेंगे शाथ मचोडेंगे तेरा साथ मचोडेंगे